गुजरे जमाने की वो एक्ट्रेस जिनोंने परदे पर अपनी एक्टिंग के साथ साथ खोबसूरती से भी राज किया लेकिन अंत में उनकी मौत अंसुलजी पहेली रह गई जिसकी गुथी आस तक नहीं सुलज पाई हम बात कर रहें एक्ट्रेस प्रिया राजवंच के बारे में बॉलिवुड की दुनिया बाहर से बहुत ही प्यारी ऐशो आराम वाली लगती है बाहर लगता है कि यहां कितनी चमक धमक है और कितनी सुकसुधाएं हैं लेकिन माया नगरी के पीछी की सच्चाय के बारे में बह इसी में कहानी है एक्ट्रेस प्रिया राजवंच की गुजरे जमाने में फिल्मों में उनके एक्टिंग और खुबसूरती के चर्चे खुब हुए उनकी परसनल लाइफ भी जग जाही रही लेकिन उनकी मौत केवल अनसुल जी पहेली की तरह ही रह गई उनकी मौत को पहल उनका बचपन का नाम वीरा सुंदर सिंग था उनकी स्कूलिंग और ग्रेजुइशन शिमला में हुई बाद में पिता का ट्रांसफर लंदन हो गया जिसके चलते वीरा ने आगी की पढ़ाई रॉयल अकैडमी ऑफ ड्रामेटिक आर्ट्स में लंदन से की उनके परिवार का फिल्मों से दूर दूर तक कोई नाता नहीं था लेकिन वीरा को फिल्मों में काफी दिल्चस्पी थी एक्टिंग सीखने के बाद और इसी दौरान उन्हें मॉडलिंग के आफर भी आने लगे मौडलिंग के दिनों में उनकी जो भी फोटोस देखता वो उनका दिवाना हो जाता हर कोई पूछता कि आखिर ये लड़की कौन है इसके बाद देवनंद के भाई केतन आनन ने वीरा को अपनी फिल्म हकीकत में कास्ट करने का मन बना लिया था उन्होंने ही वीरा को पहला ब्रेक फिल्मों में दिया वो जमाने के जाने माने डिरेक्टर हुआ करते थे प्रिया और चेतन आनन्द के फिल्म हिट रही इस दोरान एक और खास बात रही कि एक्टरस और चेतन की शूटिंग के दोरान ही नजदी किया बढ़ने लगी जिसके बाद 15 साल बड़े चेतन से एक्टरस को प्यार हो गया वहीं चेतन भी प्रिया की खुबसूरती पर फिदा थे डिरेक्टर पहले से शादी शुदा थे और अपनी शादी शुदा जिन्दगी से खुश नहीं थे इस वज़ा से वो प्रिया के साथ जादा वक्त गुजारने लगे और दोनों एक दूसरे के प्यार में पढ़ गए इतना ही नहीं रिपोर्टस में बताया जाता है कि एक्टर्स चेतन के साथ लिविन में भी रही लेकिन दोनों ने कभी शादी नहीं की इसके साथ ही बताया जाता है कि डिरेक्टर की पहली बीवी से दो बेटे केतन और विवेक थे जो उन्हें यानि कि प्रिया राजवन्ष को बिलकुल भी पसंद नहीं करते थे मामला तब और गर्मा गया जब चेतन ने अपनी वसियत बनवाई उन्होंने प्रिया राजवन्ष को भी उतना ही हिस्सा दिया जितना कि उन्होंने अपने दोनों बेटों के दिया था वही कुछ समय के बाद चेतन का निधन हो गया डिरेक्टर की मौत तक प्रिया का रिष्टा उन से रहा इसके बाद एक्टरस अकेली पड़ गई जितन के जाने के बाद ना तो उन्हें कोई सुख का साथ ही मिला और ना ही दुख का करिब तीन साल उन्होंने तनहाई में काटे इस वक्ट तक प्रिया राजवंच इतनी अकेली पड़ गई थी कि आखरी घड़ी में भी उनके साथ कोई नहीं था 27 मार्च 2000 को उनके बंगले में उनकी लाश मिले पुलिस ने जाँच पड़ताल की तो पता चला कि उनकी मौत कोई नैचुरल डेथ नहीं थी बलकि उनका मडर हुआ था फिर मडर का शक चेतन के दोनों बेटों केतन और विवेक पर गया साथ ही बंगले पर मौजूद दो नौकरों माला और अशोक को भी इस मामले में घसीटा गया इन सब को गिरफतार कर लिया गया एक्टरस ने केतन और विवेक से अपने संबंधों का जिक्र एक डाइरी में भी किया था जिसमें लिखा गया था कि चेतन की मौत के बाद उनके दोनों बेटे वसियत को लोटाने का दवाब उन पर लगातार बना रहे हैं इसी आधार पर पुलिस ने दोनों को गिरफतार तो कर लिया लेकिन कोई ठोस सबूत ना मिलने की वज़ा से उन दोनों को बाद में बरी करना पड़ा और इसके बाद एक्टरस की मौत आज तक अनसुलजी पहेली बन कर रह गई